नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रियो आपको स्वागत करता हूं केयर ऑफ Web के एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम WordPress के जो करंट वर्जन है उसको हम कैसे डाउनग्रेड कर सकते हैं और किसी भी पुराने जो वर्जन है, किसी भी बैकडेटेड वर्जन को हम हमारे साइट में इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, WordPress के जो लेटेस्ट वर्जन होते हैं उसको ही हमें हमारे साइट में यूज़ करना चाहिए, लेकिन कभी-कभी ऐसे ज़रूरत पड़ जाता है कि हमें WordPress के जो पिछले वर्जन है, किसी भी बैकडेटेड वर्जन को हमको यूज़ करना पड़े। तो इसी सिनेरियो में हम कैसे हमारे साइट में WordPress के जो बैक वर्जन है उसको हम कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, इसके बारे में ही आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि WordPress के ऊपर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। दोस्तों WordPress version को डाउनग्रेड करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, एक है कि हम मैनुअली करें और एक हम किसी plugin के मदद से करें। तो मैनुअली करने के लिए हमें WordPress के जो बैकडेटेड वर्जन है उसको हमें डाउनलोड करना पड़ेगा, फिर हमें सी पैनल में जाना पड़ेगा और वहाँ पर हमारा फाइल मैनेजर में जो फाइल है उस फाइल में कुछ कुछ फाइल को हमें चेंज करना पड़ेगा। अगर आप बिगिनर्स हैं तो ये प्रोसेस में आपको थोड़ा सा परेशानी आ सकता है और ये प्रोसेस थोड़ा सा क्रिटिकल भी होते हैं, लेकिन अगर हम plugin के मदद से करें तो ये बहुत ही आसानी से हो जाएगा और ये हम हमारे डैशबोर्ड से ही हम कर पाएंगे। तो आज के वीडियो में मैं आपको plugin के मदद से कैसे हम डाउनग्रेड कर सकते हैं वही दिखाएंगे। हमारा WordPress का करंट वर्जन क्या है ये हमें पता चलेगा अगर हम डैशबोर्ड के एकदम नीचे आ जाएं और राइट साइड कॉर्नर में यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्जन 5.5 यहाँ पर शो कर रहे हैं। आपका WordPress का करंट वर्जन जो रहेगा वही यहाँ पर शो करेगा। तो ये हमारा अभी लेटेस्ट वर्जन 5.5 है। हम इसे डाउनग्रेड करेंगे और इसके लिए हम एक plugin का मदद लेंगे। तो पहले हम एक plugin इंस्टॉल कर लेते हैं। इस plugin का नाम है दोस्तों WP Downgrade। तो हम यहाँ पर ऐड plugin में आ गए हैं और यहाँ पर हम सर्च करेंगे WP Downgrade। तो देखिए यहाँ पर WP Downgrade specific core version ये जो plugin है यही हमें इंस्टॉल करना है और आज की तारीख में इसका 80,000 प्लस एक्टिव इंस्टॉलेशन है और 100 यूजर्स ने इसको 4.5 रेटिंग दिए हैं और 7 महीने पहले इसको अपडेट किए गए हैं। तो हम इस plugin को पहले इंस्टॉल कर लेते हैं और फिर एक्टिवेट कर लेंगे। अभी हम इसको एक्टिवेट करेंगे। ओके, एक्टिवेट हो जाने के बाद देखिए यहाँ पर आपको नीचे दिख रहा है WP Downgrade specific core version और इसके नीचे यहाँ पर आपको दिखाई देगा सेटिंग का ऑप्शन। तो हम सेटिंग पर क्लिक करेंगे और ये सेटिंग पेज का ऑप्शन आपको बाएं तरफ का जो पैनल है यहाँ पर सेटिंग ऑप्शन के नीचे भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये जो WP Downgrade यहाँ पर रेड कलर में इनएक्टिव लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा हुआ है WordPress टारगेट वर्जन, मतलब हम किस वर्जन को यहाँ पर इंस्टॉल करना चाह रहे हैं, स्पेसिफिक उस वर्जन को उसी फॉर्मेट में लिखना है। अभी आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप ये अपने लाइव साइट पर ट्राई कर रहे हैं तो अपने साइट का बैकअप जरूर बना लीजिए।
बैकअप कैसे बनाता है इसके रिगार्डिंग वीडियो इस चैनल में अवेलेबल है, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। तो अभी हमारा जो करंट वर्जन है वो है 5.5 और हमें किस वर्जन को यहाँ पर इंस्टॉल करना है इसका डिटेल हमें मिल जाएगा WordPress का ये लिंक से। ये लिंक भी मैं नीचे दे दूंगा, वो है WordPress dot O R G slash download slash releases. यहाँ पे आपको सारे वर्जन का डिटेल्स मिल जाएगा। 5.5 वर्जन 11 अगस्त 2020 को रिलीज हुए हैं और उसका पिछला जो वर्जन था वो था 5.4.2 जो जून 10 2020 को रिलीज हुआ था। तो हम 5.4.2 ये वर्जन को हम हमारे साइट के लिए इंस्टॉल करेंगे या फिर स्विच करेंगे। तो हम 5.4.2 यहाँ से कॉपी कर लिया और यहाँ पर सेम टू सेम हम यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं 5.4.2। अभी हम यहाँ पर सेव चेंजेस पर क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है WP Downgrade active, यहाँ पर WP 5.4.2 is set as target version, मतलब अभी ये plugin 5.4.2 को इंस्टॉल करने के लिए टारगेट सेट कर लिए हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, यहाँ पर आपको ये ऑरेंज बॉक्स दिख रहा है, यहाँ पर दिया गया है in order to perform the upgrade और downgrade to WP 5.4.2 please go to update core. तो आप यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं या फिर यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। ओके, तो देखिए यहाँ पर हमें रिडायरेक्ट कर दिया, लेकिन अभी क्या हमारा साइट 5.4.2 में कन्वर्ट हो गए हैं। तो इसको चेक करने के लिए हम नीचे जाएंगे, लेकिन देखिए यहाँ पर जो वर्जन दिखा रहा है वो है 5.5, मतलब अभी वो डाउनग्रेड नहीं हुए हैं, अभी वो 5.5 में ही है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर री इंस्टॉल नाउ का जो एक बटन है इसे हमें क्लिक करना है। तो हमने क्लिक कर दिया, थोड़ा सा वक्त लग सकता है। ओके, तो यहाँ पर हमारा साइट 5.4.2 पे कन्वर्ट हो गए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर 5.4.2 का एक फीचर्स यहाँ पर डिस्प्ले किया गया है। और अगर हम इस पेज के नीचे आएंगे तो यहाँ पर वर्जन 5.4.2 शो कर रहे हैं, मतलब हमारा जो साइट है अभी वो 5.4.2 पे कन्वर्ट हो गए हैं। तो आपने देखा इस plugin के मदद से WordPress का जो कोर वर्जन है उसको हम बहुत ही आसानी से हम डाउनग्रेड कर सकते हैं। और डाउनग्रेड करने के बाद आप चाहे तो ये जो plugin था WP Downgrade उसको आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं, उसमें आपका कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे दोस्तों तो इसको लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि WordPress के ऊपर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और अगर आपके मन में इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी सवाल है तो कमेंट्स में जाके मुझसे पूछिए, मैं उसका जरूर उत्तर दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।